Hello students, I am Chandralata Rao, your maths teacher from GURUKUL ACADEMY. आज से हम ऑनलाइन क्लास स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवन्थ की। सबसे पहले हम चैप्टर वन स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Integers. सबसे पहले हम देखेंगे कि Integers क्या होता है। Integers नंबर होते हैं जिसमें पॉजिटिव नंबर भी आएँगे, जैसे one two three four up to infinity हमारे पॉजिटिव नंबर है तो पॉजिटिव नंबर आएँगे, नेगेटिव नंबर आएँगे और जीरो भी आएगा। अब जीरो जो है वो ना तो पॉजिटिव इंटीजर कहलाता है और ना ही नेगेटिव इंटीजर कहलाता है, इसको हम जीरो इंटीजर बोलते हैं। ठीक है, तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि जीरो जो है वो पॉजिटिव इंटीजर भी नहीं है और नेगेटिव इंटीजर भी नहीं है, इसको हम जीरो इंटीजर बोलते हैं, बट इंटीजर है ये। अगर आपको बेसिक और डिटेल में देखना है कि Integers को प्लस कैसे करते हैं, माइनस कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करेंगे, बेसिक को डिटेल में देखना है तो मेरी पुरानी वीडियो है जिसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। Now we are going to start exercise 1.1, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है राइट ऑपोजिट। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको ऑपोजिट लिखना है। ऑपोजिट कैसे लिखेंगे, जो नीचे स्टेटमेंट दे रखे हैं उनका उल्टा लिखना है, आपको ऑपोजिट करके लिखना है। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है गेन ऑफ 135 रुपीज़, यानी कि गेन का मतलब होता है प्रॉफिट, यानी 135 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है, तो इसका उल्टा क्या होगा, प्रॉफिट का उल्टा होता है लॉस, तो लॉस ऑफ 135 रुपीज़ इसका आंसर हो जाएगा। इसका ही फिफ्थ क्वेश्चन है increment of temperature. Increment of temperature यानी टेम्परेचर का बढ़ना, तो इंक्रीमेंट का उल्टा हमारा ऑपोजिट जो होता है वो डिक्रीमेंट होता है, तो आंसर हो जाएगा decrement of temperature. Next six question है आपका 10 degree Celsius above to zero. Above का मतलब ऊपर, जीरो से 10 डिग्री सेल्सियस ऊपर, ऊपर का उल्टा क्या होगा नीचे, यानी कि बिलो, तो 10 degree Celsius below to zero. 326 before Christ, before का उल्टा होता है आफ्टर, तो बिफोर की जगह हमारा आफ्टर हो गया, बाकी सेम एज इट इज। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑपोजिट लिखना है, आप इजीली कर सकते हैं। अब इन फर्स्ट, फिफ्थ, सिक्स और एट ये मैंने आपको करा दिया, बाकी के जो क्वेश्चन है वो मैंने, मैं नोट डाउन करा रही हूँ, तो आप उसको नोट डाउन करके उसके आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो उसको सॉल्व करूंगी मैं, इसलिए आप कमेंट बॉक्स में लिख देंगे जो भी प्रॉब्लम होती है। आप ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है गेनिंग इन वेट, गेनिंग का उल्टा क्या होता है वो आपको लिखना है। Go to the east, east का उल्टा क्या होता है वो आपको आंसर में बताना है। Withdrawal of money from bank, withdrawal का उल्टा क्या होता है ना, पैसे बैंक से निकालना, तो उसका उल्टा क्या होगा वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट दे रखा है going 35 kilometre to south, तो इसका ऑपोजिट क्या होगा, साउथ का ऑपोजिट क्या होता है ये आप मेरे को कमेंट, कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे।
अब आपका सेकंड क्वेश्चन है represent the following by using integers. आपको जो नीचे स्टेटमेंट दे रखा है उसको इंटीजर्स के रूप में लिखना है। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है 250 metre above sea level. Sea level से 250 मीटर अबव, अबव का मतलब ऊपर, ऊपर जो है उसको शो करने के लिए हम प्लस का साइन यूज़ करेंगे और नीचे का अगर बिलो शो करना है तो हम नेगेटिव का साइन यूज़ करेंगे। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 250 मीटर और इसका सिंबल क्या आएगा, प्लस। ठीक है, अगर यहाँ पे मान लो बिल अबाउ की जगह बिलो होता तो यहाँ पे हमारे प्लस की जगह पे हम क्या लिखते हैं, माइनस। माइनस जो है ये जो सिंबल जो है ये आपका रिप्रेजेंट करता है कि अबाउ है या बिलो है, वो उसको रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, जैसे कि नेक्स्ट एक क्वेश्चन दे रखा है 50 डिग्री सेल्सियस अबाउ जीरो। अबाउ है मतलब ऊपर है, तो ऊपर को हम किससे डिनोट करते हैं, पॉजिटिव से। तो आंसर हो जाएगा 15 डिग्री प्लस 15 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब जैसे कि एक क्वेश्चन और ले रही हूँ जिसमें दे रखा है गेन ऑफ 1250 रुपीज़। गेन का मतलब भी क्या होता है, प्रॉफिट। प्रॉफिट का मतलब क्या होगा, प्लस आएगा या माइनस, प्लस आएगा, है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा plus one hundred, sorry one thousand two hundred fifty rupees. ठीक है, दिस इज आवर आंसर। अब अगर यहाँ पे गेन की जगह मान लो लॉस होता तो आंसर क्या होगा, अगर मान लो यहाँ पे लॉस होता है ना, तब इसका आंसर हो जाता minus one two five zero rupees. अब रुपीज़ कभी माइनस में तो होते नहीं है, ये माइनस जो है वो रुपीज़ को शो नहीं कर रहा है, ये शो कर रहा है कि यहाँ प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है उसको शो कर रहा है। ठीक है, तो इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे। बाकी के क्वेश्चन जो है मैं आपको नोट डाउन करा रही हूँ, आप घर पे सॉल्व करेंगे उनको और मुझे कमेंट करके बताएंगे अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो। ये क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लीजिए, ये सारे क्वेश्चन आपको घर पे बैठ के सॉल्व करने हैं। जैसे दे रखा है लॉस ऑफ 500 रुपीज़, तो इसका जो है रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, एक मैं करके बता रही हूँ। लॉस दिया है, लॉस मतलब माइनस आएगा और 500 रुपीज़ इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सिर्फ सिंबल से डिनोट करना है कि ये प्रॉफिट है या लॉस है। अब 20 स्टेप टुवर्ड्स ईस्ट, इसका आंसर क्या होगा आप बताएंगे। 18 स्टेप टू वेस्ट, वेस्ट में जाना है, 18 स्टेप टू आंसर प्लस में आएगा या माइनस में आएगा, खाली आपको सिर्फ ये बताना है। 12 degree Celsius below zero, above होता है तो प्लस में आता है, तो बिलो में क्या आएगा वो आपको बताना है। ठीक है, 5 किलोमीटर बिलो, बिलो मतलब नीचे जा रहा है, तो आंसर प्लस में लिखेंगे या माइनस में लिखेंगे वो आप मेरे को कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
अब हमारा सेकंड क्वेश्चन है, find the sum of the following integers. आपको नीचे जो Integers दे रखे हैं उनका आपको सम फाइंड करना। सम का मतलब क्या होगा, हमको एडिशन करके आंसर फाइंड करना है, ठीक है। अब हमको एडिशन करना है तो उसमें आपको सिंपल सी ट्रिक बताऊंगी एडिशन कैसे करते हैं। मेन जो प्रॉब्लम आती है वो इन्हीं क्वेश्चन में आती है ना कि प्लस करना है, माइनस करना है, या सिंबल किसका लगेगा, प्लस का लगेगा, माइनस का लगेगा, बहुत कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो उस चीज़ को सिंपल सा समझने के लिए मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ कि आपको ध्यान रखना है कि जब भी कोई दो सिंबल एक जैसे आ जाते हैं तब हमेशा आपको प्लस ही करना है। एक जैसे का मतलब जैसे कि अगर यहाँ पे जैसे दोनों डिजिट के आगे प्लस ही लगा हुआ, थर्टी फाइव के आगे भी प्लस है, फोर्टी टू के आगे भी प्लस है, ठीक है। तो आप इन दोनों को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। थर्टी फाइव को प्लस करेंगे किसके साथ, फोर्टी टू के साथ प्लस करेंगे, कितना आएगा, five plus two seven and three plus four seven, यानी कि आंसर आ गया सेवेंटी सेवन। इन दोनों को प्लस कर दिया। अब बात आती है कि सेवेंटी सेवन प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, तो आपको देखना है कि बड़ी डिजिट कौन है, थर्टी फाइव या फोर्टी टू। फोर्टी टू बड़ा है, फोर्टी टू के आगे कौन सा सिंबल लगा हुआ है, प्लस, तो यहाँ पे भी क्या आएगा, प्लस। तो आंसर हो गया प्लस का सेवेंटी सेवन। जैसे कि अगर यहाँ पे हम एक क्वेश्चन में यहाँ साइड में एक एग्जांपल और ले रही हूँ कि मान लेते हैं अगर यहाँ दोनों माइनस होता है, जैसे माइनस का ट्वेंटी प्लस माइनस का टेन, ठीक है। अब इन दोनों का सम करना है, माइनस ट्वेंटी और माइनस टेन का सम करना है अपने को, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है कि इन दोनों का सम करना है। अब प्लस करना है इन दोनों में या माइनस करना है नहीं पता, क्योंकि माइनस का साइन भी आ रहा है, प्लस के साइन भी आ रहे हैं, तो क्या करना है, तो आपको क्या करना है, दोनों डिजिट के आगे के सिंबल देखने हैं। दोनों के आगे सेम सेम सिंबल है, दोनों के आगे माइनस है, इसके आगे भी माइनस है, इसके आगे भी माइनस है, तो आप इन दोनों डिजिट को क्या कर दो, प्लस कर दो। ट्वेंटी प्लस टेन कितना आएगा, थर्टी, ठीक है। अब बात आती है साइन की, कि साइन कौन सा लगेगा, तो साइन आपको देखना है बड़ी डिजिट कौन सी है, ट्वेंटी या टेन। ट्वेंटी बड़ा है तो ट्वेंटी के आगे माइनस लगा हुआ, तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा माइनस का थर्टी। तो आपको याद रखना है कि जब भी किसी भी डिजिट के आगे अगर दो सेम सिंबल आ जाते हैं तो आपको उनको एडिशन ही करना है, और फिर साइन लगाने की बात आएगी तब हम हमेशा बड़ी डिजिट का साइन लगाएंगे। आपको ये तो समझ आ ही गया होगा कि जब दोनों डिजिट के आगे अगर प्लस प्लस है या दोनों के आगे माइनस माइनस है, यानी कि दोनों डिजिट के आगे अगर सेम साइन है तो हमको उनको प्लस करना है, ठीक है। अब अगर दोनों के आगे अलग अलग साइन है तब क्या करना है, देखो इसके आगे प्लस लगा हुआ है, इसके आगे माइनस लगा हुआ है और बीच में प्लस का साइन है, ठीक है। तब ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, जब दोनों के आगे अलग अलग साइन हो, इसके आगे प्लस है, इसके आगे माइनस है, ठीक है, आपको इसको बाद में देखना है, पहले इनके सिंबल चेक करना है, ठीक है। तो इसके आगे प्लस है, इसके आगे माइनस, जब भी दो अलग अलग सिंबल हो तब हमेशा हमको माइनस करना है, ठीक है। तो 87 में से आपको क्या करना है, माइनस करना है 50 को, तो आप माइनस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, 37।
कितना आएगा आंसर? थर्टी सेवन। अब बात आती है कि इस ये थर्टी सेवन प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, तो हमेशा आपको बड़ी डिजिट चेक करनी है। बड़ी डिजिट कौन सी है? एटी सेवन। एटी सेवन के आगे क्या लगा हुआ है? प्लस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्लस का थर्टी सेवन। तो ये सबसे अच्छी शॉर्ट ट्रिक है याद रखने की कि इसको कैसे करते हैं, क्योंकि बच्चों को सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन इसी में होता है, कहाँ प्लस करना है कहाँ माइनस करना है। तो आप एक सिंपल सी ट्रिक ये याद रखिए कि अगर दोनों साइन सेम है तो प्लस करेंगे और दोनों साइन अलग अलग है तो माइनस करेंगे, ठीक है। ये दो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रही हूँ, तो आप घर पे बैठ के सॉल्व करेंगे। आप इनके सिंबल देखेंगे, देखो इसके आगे भी माइनस आ रहा है, इसके आगे भी माइनस आ रहा है, सेम साइन आते हैं तब हम क्या करते हैं, प्लस करते हैं या माइनस करते हैं। तो ये आप मुझे करके बताएंगे, ठीक है। रफ कॉपी में बैठ के घर पे बैठ के सॉल्व करेंगे। यस, अब क्वेश्चन फोर करेंगे हम। क्वेश्चन फोर है एड द फॉलोइंग Integers, मतलब आपको इनको भी क्या करना है, एड ही करना है। इसमें और इस क्वेश्चन में कोई डिफरेंस नहीं है। थर्ड वाले क्वेश्चन में बीच में प्लस लगा के दिया था और इस वाले में प्लस हमको ही लगाना है ना, खाली दोनों डिजिट दे दे, दे दिए। इसके आगे कोई साइन नहीं है, मतलब इसके आगे हमेशा प्लस है। किसी भी डिजिट के आगे कोई सिंबल नहीं होता है तो उसके आगे हमेशा प्लस माना जाता है, ठीक है। अब हम इसका एडिशन करते हैं, ठीक है, इन दोनों डिजिट का। वन ट्वेंटी थ्री प्लस का है ना, plus minus two one five, इन दोनों को प्लस करना था इसलिए मैंने बीच में प्लस का सिंबल लगा दिया क्योंकि इसने दिया कि एडिशन करना है, ठीक है। अब देखो हमको वही ट्रिक लगानी है कि सिंबल सेम है या अलग है। इसका आगे प्लस है, इसके आगे माइनस है, दोनों अलग अलग सिंबल है। जब भी दोनों अलग अलग सिंबल मिलते हैं हम, हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। अब देखो 123 में से तो ये माइनस नहीं हो सकता, बड़ी डिजिट में से छोटी डिजिट माइनस होगी, तो हम इसमें से इसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो कैसे करेंगे, फाइव में से थ्री गया, कितना बचा, टू। वन में से टू नहीं जाता है, आप क्या करेंगे, इससे कैरी लेंगे। इलेवन में से टू गया, कितना बचा, नाइन। फिर वन बचा यहाँ पे, वन में से वन गया, कितना बचा, वन। इतना डिटेल में मैं बता रही हूँ, लेकिन आपको सब्ट्रैक्शन आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अब अब बात आती है कि सिंबल किसका आएगा, तो हमेशा देखेंगे बड़ी डिजिट किसकी है, माइनस की है, तो यहाँ पे सिंबल भी किसका आएगा, माइनस का। नेक्स्ट मैं इसी का क्वेश्चन फोर करके बता रही हूँ, जिसमें दे रखा है minus one thousand eight hundred twenty को ऐड करना है जीरो के साथ, ठीक है। तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन बच्चों को कंफ्यूजन होता है ये जीरो आ गया तो क्या करें। देखो minus one eight two zero plus क्या करना है, जीरो प्लस करना है इसके साथ। अब किसी भी डिजिट में जीरो प्लस करो, आंसर क्या आता है, वही आता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, minus one eight two zero. तो इसमें इतना कुछ करने का है नहीं है ना, किसी भी डिजिट में जीरो प्लस करते हैं वही आता है, इसलिए आंसर वो का वही हो जाएगा।
नेक्स्ट इसका क्वेश्चन सेवन है, जिसमें आपको तीन डिजिट दे रखी है, ठीक है, और इनको बोला है कि एडिशन करो। तो कैसे करेंगे, minus three nine four zero add करना है किसको, टू फाइव फोर ज़ीरो को, फिर इसमें ऐड करना है किसको, फोर हंड्रेड को। तो अब कैसे करेंगे, देखो आपको एडिशन करना, इसके आगे देखो माइनस का सिंबल है, इसके आगे इसके आगे कोई भी सिंबल नहीं था, मतलब किसका सिंबल था यहाँ पे, प्लस का सिंबल था। इसके आगे भी कोई सिंबल नहीं है, मतलब किसका सिंबल है, प्लस का सिंबल है, ठीक है। तो आप इसमें तो सिंपल सी एक ट्रिक और भी लगा सकते हैं कि जैसे ये दोनों प्लस प्लस वाले हैं, ठीक है, तो ये दोनों प्लस प्लस वाले हैं, इनको प्लस कर लो पहले, ठीक है, ये दोनों इसके आगे भी प्लस है, इसके आगे भी प्लस है, तो इन दोनों को प्लस कर दो, तो थ्री नाइन फोर ज़ीरो, ठीक है, मैंने ये एज इट इज़ लिख दिया। इन दोनों को मैं प्लस करूंगी तो आंसर कितना आएगा हमारे पास, two thousand nine hundred forty, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा इन दोनों को एडिशन करने के बाद। अब बात आती है कि इसके आगे माइनस सॉरी प्लस है और इसके आगे माइनस है। अब क्या करेंगे, प्लस करेंगे या माइनस करेंगे? आप बोलोगे कि इन दोनों के बीच में तो प्लस का साइन है तो हम प्लस करें, अगर प्लस ही करना होता तो फिर ये माइनस क्यों देता, ये माइनस दिया ही नहीं होता, तो हम इन दोनों को क्या कर देते, प्लस कर देते, लेकिन आगे इसके माइनस दे रखा है। तो आपको सिंबल देखना बहुत ज़रूरी है इस Integers के अंदर। इसके आगे माइनस है, इसके आगे प्लस है। मैंने आपको बताया जब भी दो डिफरेंट साइन आ जाते हैं तो हमको क्या करना है, माइनस करना है। अब माइनस इसमें से इसको माइनस करोगे, नहीं, इसमें से इसको माइनस करेंगे, क्योंकि बड़ी डिजिट में से छोटी डिजिट माइनस होती है। तो हम माइनस करेंगे, जीरो में से जीरो गया जीरो, फोर में से फोर गया फोर, नाइन में से नाइन गया जीरो। वापस माइनस कर रहे हैं, मैंने मिस्टेक से थोड़ा अलग बोल दिया था। जीरो में से जीरो गया जीरो, फोर में से फोर गया जीरो, नाइन में से नाइन गया जीरो, थ्री में से टू गया वन, ठीक है। अब बात आती है सिंबल की कि हम सिंबल क्या पुट करें, प्लस का करें या माइनस का। तो हमको बड़ी डिजिट देखनी है, बड़ी डिजिट माइनस की है तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस, यानी कि आंसर हो गया हमारा माइनस वन थाउजेंड, ठीक है। इसी क्वेश्चन के बाकी के क्वेश्चन लिखे हुए हैं, ये आप नोट डाउन कर लीजिए, घर पे बैठ के सॉल्व करेंगे इनको। जैसे मैंने ऊपर बताया वैसे इनको सॉल्व करना है। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं ज़रूर हेल्प करूँगी आपकी। Thank you for watching.